Welcome to PRATAP CLASSES. दोस्तों, PRATAP CLASSES के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत है। तो हमारे अतीत फर्स्ट कक्षा छः इतिहास की हमारी पाठ्य पुस्तक चल रही है, जिसमें अध्याय नंबर दस आज हमारा लास्ट अध्याय है। इमारतें, चित्र और किताबें हमें इतिहास के बारे में क्या बताती है, महत्वपूर्ण प्रश्न व टॉप एमसीक्यू के साथ हम चर्चा करने वाले हैं फैक्ट के साथ में। सभी विद्यार्थी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपकी वीडियो को नोटिफिकेशन पहुँच पाए। ठीक है, उसी के साथ मैं चर्चा करूँ तो आप NCERT जो बुक्स हैं उसकी टेस्ट सीरीज PRATAP CLASSES पर उपलब्ध है, तो आप ले सकते हैं। मात्र सौ रुपये प्राइस है। ctet exam है जिन विद्यार्थियों का, और रेट लेवल सेकंड एग्जाम की तैयारी करें या यूपीएससी प्री की तैयारी करें या ऑल कंपटीशन जहां पे आपको लगता है कि NCERT महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो आपके लिए PRATAP CLASSES ऐप डाउनलोड करें और पूरी डिटेल आपको PRATAP CLASSES पर मिल जाएगी और नंबर दिए हुए हैं, हेल्प नंबर, यहाँ पर भी आप संपर्क कर सकते हो। और इसी के साथ हम बात करते हैं आज के महत्वपूर्ण प्रश्नों की। क्वेश्चन नंबर प्रश्न है हमारा, लगभग पंद्रह सौ साल पहले पहले <clears throat> बात करें तो लगभग पंद्रह सौ वर्ष पूर्व बने महरौली के लोहा स्तंभ में आज तक जंग नहीं लगी है। यह अद्भुत लोहा स्तंभ निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? तो बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, ये जो लोहा स्तंभ है ये है दिल्ली के अंदर। कहाँ पे है? दिल्ली के अंदर है, जिसे कहते हैं महरौली का लोहा स्तंभ। याद रखना है, एग्जाम में सीधा क्वेश्चन पूछा जाता है कि महरौली का लोहा स्तंभ कहाँ स्थित है, महरौली का लोहा स्तंभ कहाँ स्थित है। आप एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हो, चाहे यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, चाहे सेंट्रल लेवल की एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो बेस्ट क्वेश्चन है और NCERT से यहीं उठाते हैं वो। तो दिल्ली के अंदर है, याद रखना आपको। मुख्य तथ्य की बात करते हैं, महरौली का लोहा स्तंभ दिल्ली में कुतुब मीनार के परिसर में खड़ा है। इसकी ऊंचाई सात पॉइंट दो मीटर है और वजन तीन टन से भी ज़्यादा है। इस पर खुदे अभिलेख से इसके बनने के समय की जानकारी मिलती है। इसमें चंद्र नामक एक शासन का जिक्र है जो संभवतः गुप्त वंश का था। यानी जो ये देख रहे हो ये है लोहा स्तंभ, ये बहुत पुराना है, लेकिन कहते हैं कि इस पर जंग नहीं लगी हुई है। ठीक है, और इसी के ऊपर जो है ए, कुछ अभिलेख है, अभिलेख टाइप किए हुए हैं, यानी कुछ शासकों के बारे में जानकारी दी हुई। जैसे इसमें कुछ एक चंद्र नामक शासक था, उसका जिक्र किया गया, यानी कहा गया है कि ये गुप्त वंश का है। तो याद रखना है, ये महर महरौली का लोहा स्तंभ है दिल्ली के अंदर, जहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। प्रश्न नंबर दो, स्तूपों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? स्तूपों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, हमें ये देखना है। स्तूप का शाब्दिक अर्थ होता है टीला, बिल्कुल सही है। स्तूपों में सजावट के लिए रखा जाने वाला गोल धातु डिब्बा धातु मंजूसा कहलाता है, बिल्कुल गलत है। संदूप स्तूपों के चारों ओर परिक्रमा हेतु बना वर्ताकार व वर्ताकार पथ प्रदक्षिणा पथ कहलाता है, बिल्कुल सही है। प्रदक्षिणा पथ को रेलिंग से घेर लिया जाता था जिसे वेदिका कहते हैं। ठीक है, तो स्तूप का एक तो याद रखना है, स्तूप का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? टीला होता है। क्या होता है? शाब्दिक अर्थ होता है टीला।
फिर हम बात करें तो इसके जो स्तूपों के चारों ओर परिक्रम हेतु बना वर्ताकार क्या कहलाता है? प्रदक्षिणा पथ कहलाता है। एक तो ये याद रखना है। फिर प्रदक्षिणा पथ को रेलिंग से घेर लिया जाता है, उस रेलिंग को क्या कहते हैं? वेदिका कहते हैं। ये एक तो याद रखना है, ठीक है। अब देखते हैं मुख्य तथ्य की बात करें तो देखिए स्तूप का शाब्दिक अर्थ है टीला होता है। स्तूप आकार में कभी गोल या लंबे तो कभी बड़े या छोटे होते हैं। कभी स्तूपों में बुद्ध या उनके अनुयायियों के शरीर के अवशेष अथवा उनके द्वारा प्रयुक्त कोई चीज़ एक डिब्बे में रखे जाते थे जिसे धातु मंजूसा कहते थे, ठीक है। धातु मंजूसा इसे कहते हैं, यानी जैसे बुद्ध और उनके अनुयायियों के शरीर के अवशेष अथवा उनके द्वारा प्रयुक्त कोई चीज़ एक डिब्बे में रखी जाती थी उसे धातु मंजूसा कहते थे। स्तूप प्राय इन्हीं धातु मंजूसा के ऊपर रखा मिट्टी का टीला होता था, बाद में टीलों को ईंटों से ढक दिया जाता था, ठीक है। वेदिका में प्रवेश द्वार बने होते थे। रेलिंग तथा तोरण प्राय मूर्तिकला की सुंदर कलाकृतियों में सजे होते थे। उदाहरण की बात करें तो अमरावती से लगभग 2000 वर्ष पूर्व के प्राप्त स्तूप को सजाने के लिए शिलाओं पर चित्र उकेरे गए। स्तूप निर्माण में राजा के अलावा व्यापारी, कृषक, श्रमिक भी योगदान देते थे। जैसे हाथी दांत का काम करने वाले श्रमिकों के संघ ने सांची के एक अलंकृत प्रवेश द्वारा द्वार यानी तोरण को बनाने का खर्च दिया था, तो याद रखना है, ठीक है। फिर देखिए प्रश्न नंबर तीन, पूर्व मध्यकालीन आरंभिक हिंदू मंदिरों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। किस पर? पूर्व मध्यकालीन आरंभिक हिंदू मंदिरों पर, ठीक है। देखें तो मंदिरों में गर्भगृह नाम के स्थान पर लोग एकत्रित होते थे, ठीक है। गर्भगृह के ऊपर काफ़ी ऊंचाई तक निर्माण किया जाता था जिसे शिखर कहते थे। क्या बिल्कुल सही है? बिल्कुल गलत है, ठीक है। तो इसमें कथन बात करें तो इसने पूछा है कि सही कौन सा है। सही तो ये है, गर्भगृह के ऊपर काफ़ी ऊंचाई तक निर्माण में किया जाता था जिसे शिखर कहते थे, ठीक है। ये आपको देखना है। मुख्य तथ्य की बात करें तो इसमें केवल दो सही हो जाएगा। मुख्य तथ्य की बात करें, मंदिरों का सबसे महत्वपूर्ण भाग गर्भगृह होता था, जहां मुख्य देवी देवताओं विष्णु, शिव, दुर्गा आदि को रखा जाता था। अधिकतर मंदिरों में मंडप नाम की जगह होती थी जहां लोग इकट्ठा होते थे। यह एक प्रकार का सभागार होता था, अतः कथन एक सही नहीं है। गर्भगृह में पुरोहित धार्मिक अनुष्ठान करते थे, यानी अनुष्ठान यानी यज्ञ करते थे और भक्त पूजा करते थे। गर्भगृह को पवित्र स्थान दिखाने के लिए अक्सर उसके ऊपर शिखर बनाए जाते थे। तो इसने कहा था कि मंदिरों में गर्भगृह नाम के स्थान पर लोग एकत्र होते थे। तो देखिए, ठीक है, कहाँ पे होते थे? मंडप की नाम की जगह होती थी, ठीक है। तो ये देखिए, इसने कहा था कि मुख्य देवी देवताओं को रखा जाता था। आंतरिक मन, अधिकतर मंदिरों में मंडप नाम की जगह होती थी जहाँ लोग इकट्ठा होते थे। यह एक प्रकार का सभागार होता था, ठीक है, याद रखना है, न कि गर्भगृह।
फिर बात करते हैं उदाहरण की बात करें, भीतर गांव के मंदिर याद रखना है। भीतर गांव के मंदिर आरंभिक हिंदू मंदिरों में से भीतर गांव के मंदिर लगभग 1500 वर्ष पूर्व महाबलीपुरम के एकात्मिक मंदिर, ऐहोल का दुर्गा मंदिर लगभग चौदह वर्षों चौदह सौ वर्ष पूर्व आदि प्रसिद्ध है। एकात्मक मंदिरों एकात्मक मंदिरों की विशेषता है कि इन्हें एक ही विशाल शिलाखंड को ऊपर से नीचे की ओर तराश कर बनाया जाता था। ठीक है, फिर बात करें प्रश्न नंबर चार, पुराणों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? सही नहीं है। पुराणों के बारे में कौन सा कथन बिल्कुल सही नहीं है? पुराणों का पाठ पुजारी मंदिरों में किया करते थे, बिल्कुल सही है। इनमें पूजा विधियों के साथ साथ संसार की सृष्टि तथा राजाओं के बारे में भी कहानियां हैं, बिल्कुल सही है। अधिकतर पुराण सरल संस्कृत श्लोक में लिखे गए जिससे सब उन्हें सुन और समझ सके थे, सही है। स्त्रियां तथा शूद्र जिन्हें वेद पढ़ने की अनुमति नहीं थी वे पुराणों को भी नहीं सुन सकते थे। क्या ये कथन सही है? बिल्कुल कथन गलत है। देखते हैं मुख्य तथ्य में, देखिए क्योंकि स्त्रियां और शूद्र जिन्हें वेद पढ़ने की अनुमति नहीं थी वे भी पुराणों का को सुन सकते थे। पुराणों का शाब्दिक अर्थ होता है प्राचीन। क्या होता है? प्राचीन। ये पूर्व मध्य काल में लिखे गए थे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पाँच देखिए, निम्नलिखित में से कौन से कौन पुराणों के संकलन से संबंधित नहीं है? पुराणों के संकलन से संबंधित नहीं है। व्यास है, उग्र उग्रश्रव है, लोमहर्ष है, लेकिन मखंक जो है नहीं है। ठीक है, अब देखते हैं थोड़ी सी, तो देखिए पुराणों की कुल संख्या अठारह है। ये याद रखना आपको, पुराणों की कुल संख्या कितनी है? अठारह है। परंतु मत्स्य पुराण में लिखा है कि पहले पुराण एक ही था, उसी से अन्य सभी पुराण निकले हैं। ब्राह्मण पुराण के अनुसार वेदव्यास ने पुराण संहिता का संकलन किया। विष्णु पुराण से पता चलता है कि व्यास ने अपनी पुराण संहिता अपने शिष्य लोमहर्ष को दी थी। उग्र श्रवा लोमहर्ष के पुत्र थे। ये सभी पुराणों के संकलन से जुड़े हुए हैं। तो एक तो उग्र श्रवा हो गया, एक लोमहर्ष हो गए और एक हो गए ये कौन है? व्यास। ठीक है, विष्णु ये व्यास। आगे बात करते हैं, देखिए मखंक कश्मीर के एक संस्कृत महाकवि थे। कौन थे? मखंक की बात करें तो कश्मीर के एक संस्कृत महाकवि थे। श्रीकंठ चरित्रम महाकाव्य तथा मंक कोश इसकी रचनाएं हैं, इनकी रचनाएं हैं। पुराणों के संकलनकर्ताओं में से व्यास द्वारा ही महाभारत का संकलन किया गया था। महाभारत का लेखन कार्य 1500 वर्ष पूर्व किया गया था। ठीक है, फिर बात करते हैं आर्यभट्टियम के लेखक आर्यभट्ट निम्नलिखित में से किससे या किन से संबंधित है? ये किन से संबंधित है? तो ये हो जाएंगे ज्योतिषविद थे, खगोलविद थे और गणितज्ञ थे, तीनों थे। बिल्कुल आंसर सही हो जाएगा, एक दो तीन चार नंबर। ठीक है, देखिए गणितज्ञ तथा खगोल शास्त्री आर्यभट्ट ने संस्कृत में आर्यभट्टियम लिखी। एक तो याद रखना है कि आर्यभट्टियम पुस्तक किसकी है? आर्यभट्ट की है। ठीक है, ये एक महान ज्योतिषविद थे। उन्होंने अपनी पुस्तक में लिखा कि दिन व रात पृथ्वी के अपनी दूरी पर चक्कर काटने की वजह से होता है।
देखो इस टाइम ही इन्होंने बता दिया था। उन्होंने ग्रहण के बारे में भी वैज्ञानिक तर्क दिया। उन्होंने वृत्त की परिधि को मापने की विधि ढूंढ निकाली जो लगभग इतनी उतनी सही नहीं है, उतनी ही सही है जितनी आज प्रयुक्त होने वाली विधि है। तो याद रखने तीन पॉइंट याद रखने। एक तो आर्यभट्टिया के, आर्यभट्ट की पुस्तक कौन सी है? आर्यभट्टियम। इन्होंने एक तो ये ज्योतिषविद थे, उसके बाद हम देखें तो इन्होंने पृथ्वी के अंदर, पृथ्वी पर दिन रात होने की स्थिति किस पर बताई थी? अपने अक्ष पर घूमने की, ठीक है। फिर उन्होंने ग्रहण के बारे में भी वैज्ञानिक तर्क दिया, उन्होंने वृत्त की परिधि के मापने का भी सूत्र दिया। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है, ठीक है। देखिए प्रश्न नंबर सात, शून्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। किसके? शून्य के संदर्भ में, ठीक है। ये दिया हुआ है NCERT बुक में। भारत के गणितज्ञों ने शून्य के लिए एक नए चिन्ह का आविष्कार किया, बिल्कुल सही है। गिनती की यह पद्धति पहले यूरोपियों द्वारा अपनाई गई और उसके बाद पूरे अरब में फैल गई, बिल्कुल गलत है। रोम के निवासी शून्य का प्रयोग किए बगैर गिनती करते थे, ये सही है। तो इसमें बात करें कथन केवल एक और दो कथन सही है, देखते हैं क्यों सही है। तो उपयुक्त कथनों में से एक और तीन सही है, ठीक है, देखते हैं, ठीक है। आगे देखिए प्रश्न नंबर आठ, कागज का आविष्कार निम्नलिखित में से कहाँ हुआ था? कागज का आविष्कार निम्नलिखित में से कहाँ हुआ था? तो चीन में हुआ था। कहाँ पे? चीन में कागज का आविष्कार हुआ। देखिए कागज का आविष्कार लगभग उन्नीस सौ वर्ष पूर्व चीन में लून नाम के व्यक्ति ने किया। किसने? लून नाम के व्यक्ति ने किया। लगभग चौदह सौ वर्ष पूर्व यह तकनीक कोरिया तक पहुंची, उसके तुरंत बाद जापान तक फैल गई। लगभग अठारह सौ वर्ष पूर्व यह बगदाद में पहुंची, फिर बगदाद से यह यूरोप, अफ्रीका और एशिया के अन्य भागों में फैली। इस उपमहाद्वीप में कागज़ की जानकारी बगदाद से ही आई है, ठीक है। फिर बात करते हैं सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सम्मिलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड का सहायता से सही उत्तर का चयन करना है, ठीक है, सही उत्तर का चयन करना है। तो इसमें कुछ काव्य कृतियाँ हैं और रचनाकार हैं, हमें मिलान करना है किसकी है। तो देखिए सिलप्पाधिकारमा, सिलप्पाधिकारम ये एक क्या है? तमिल महाकाव्य है। सिलप्पाधिकारम ये तमिल महाकाव्य है। ये किसके द्वारा लिखा गया है? ये इलांगो के द्वारा। किसके द्वारा? इलांगो के द्वारा। फिर मणिमेखलई, ये भी तमिल जो है महाकाव्य है। मणिमेखलई किसके द्वारा लिखा हुआ है? ये लिखा हुआ है शीतले सतनार का। किसका? शीतले सतनार का। ये, हम्म, कौन सा? ये मेघदूत हो जाएगा कालिदास का, ठीक है, और ये हो जाएगा इसका। देखिए सिलप्पाधिकारम ये हो जाएगा इंगला इलांगो की रचना है। मणिमेखलई तमिल महाकाव्य ये शीतले सतनार का है। मेघदूतम की बात करें तो कालिदास की है, एक मैंने पहले भी बताई थी। अभिज्ञान शाकुंतलम इसका नाटक भी था। रामायण की बात करें तो वाल्मीकि। तो तीनों याद रखने हैं। इसके आंसर की बात करें तो चार, दो, उसके बाद हम देखें तीन एक हो जाएगा, ठीक है। तो चार दो तीन एक बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए शिल्पाधिकारम एक प्रसिद्ध तमिल महाकाव्य है जिसकी रचना इलांगो द्वारा लगभग 1800 वर्ष पूर्व की गई थी। इसमें कोवलन नामक व्यापारी की कहानी है जो पुहार में रहता था। मणिमेखलई नामक महाकाव्य तमिल के एक व्यापारी शीतले सतनार द्वारा लगभग 1400 वर्ष पूर्व लिखा गया था। इसमें कोवलन व तथा माधवी की बेटी की कहानी है, ठीक है। फिर आगे देखें, प्रसिद्ध गीत काव्य मेघदूतम कालिदास द्वारा रचित है। इसमें एक विरही प्रेमी बरसात के बादल को अपना संदेशवाहक बनाने की कल्पना करता है। कालिदास ने अपनी रचनाएं संस्कृत में लिखी है। प्रसिद्ध संस्कृत महाकाव्य रामायण के रचनाकार वाल्मीकि है। इसमें कौशल के राजकुमार राम की कथा है, याद रखना आपको, ठीक है। फिर बात करते हैं महत्वपूर्ण कुछ तिथियां हैं। देखिए स्तूप निर्माण की शुरुआत हुई थी लगभग 2300 साल पहले, याद रखना है। अब से सत्य असत्य या मिलान चिन्ह में दे सकता है स्तूप निर्माण की। फिर अमरावती लगभग 2000 साल पहले, कालिदास की बात करें तो 1600 साल पहले। फिर लोहा स्तंभ, भीतर गांव का मंदिर, अजंता की चित्रकारी आर्यभट्ट 1500 साल पहले थे। दुर्गा मंदिर की बात करें इसका निर्माण 1400 साल पहले हुआ था, तो ये थोड़ा सा आपको याद रखना है। फिर हम बात करें आयुर्वेद की। आयुर्वेद चिकित्सा विज्ञान की एक विख्यात पद्धति है जो प्राचीन भारत में विकसित हुई। प्राचीन भारत में आयुर्वेद के दो प्रसिद्ध चिकित्सक थे, एक तो थे चरक, प्रथम द्वितीय शताब्दी ईस्वी की बात करें, फिर थे सुश्रुत, चौथी शताब्दी ईस्वी के थे। चरक द्वारा रचित है चरक संहिता, औषधि शास्त्र की एक उल्लेखनीय पुस्तक है। अपनी रचना सुश्रुत संहिता में सुश्रुत ने शल्य चिकित्सा की विधियों का विस्तृत वर्णन किया है। तो एक तो याद रखना है चरक, ठीक है। चरक की बात करें तो ये औषधि शास्त्र थे और चरक संहिता इनकी पुस्तक थी। फिर बात करें सुश्रुत, ठीक है, सुश्रुत इनकी पुस्तक है सुश्रुत संहिता, रचना सुश्रुत संहिता, जिनमें इनका शल्य चिकित्सा की विधियों का विस्तृत वर्णन है, ठीक है। फिर शून्य के बारे में मैंने बताया था, लेकिन और बात करते हैं। अंकों का प्रयोग पहले से होता रहा था, पर अब भारत के गणितज्ञों ने शून्य के लिए एक नए चिन्ह का आविष्कार किया। गिनती की यह पद्धति अरबों द्वारा अपनाई गई और तब यूरोप में भी फैल गई। आज भी यह पूरी दुनिया में प्रयोग की जाती है, ठीक है। उसके बाद हम देखें, ये है उड़ीसा के अंदर जैन मठ, ये है बाएं उड़ीसा का जैन मठ, ठीक है। एक पहाड़ी को खोदकर इस दो मंजिली इमारत को बनाया गया है। कमरों के प्रवेश द्वारों को ध्यान से देखो, इनमें जैन भिक्षु रहते हैं और ध्यान से ध्यान करते थे, ठीक है। देखिए फिर देखें नीचे राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली से एक मूर्ति का चित्र है, वो आगे है, ठीक है। तो ये याद रखना है उड़ीसा का जैन मठ मंदिर, ठीक है, ये इस प्रकार बना होता था।
फिर बात करते हैं आगे, देखिए संपूर्ण विज्ञान online test series PRATAP CLASSES पर मिल जाएगी आपको। ऑल एग्जाम करंट की चाहिए तो मिल जाएगी PRATAP CLASSES पर। ctet exam, रीट एग्जाम और NCERT बुक सूचना सहायक के लिए मिल जाएगी। आरपीएससी द्वारा पूछे गए ओल्ड क्वेश्चन और Rajasthan police के ऑनलाइन PRATAP CLASSES पर टेस्ट सीरीज उपलब्ध है। तो सभी विद्यार्थी इन टेस्ट सीरीज को जरूर लें और अच्छे तरीके से हमने ऑनलाइन टेस्ट सीरीज तैयार की है ताकि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो। ठीक है, तो सभी विद्यार्थी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। इसी के साथ मैं आपको बता देता हूँ कि आज जो है NCERT जो कक्षा छः इतिहास है वो बुक हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम बात करेंगे NCERT कक्षा छः पॉलिटी की, किसकी, राजनीतिक विज्ञान की पुस्तक स्टार्ट करेंगे, जिसका वीडियो एक ही वीडियो में पूरी जो है बुक कंप्लीट करवा दूंगा, क्योंकि ज़्यादा उस बुक में क्वेश्चन बन रही हैं, एक लेसन से दो या तीन क्वेश्चन बन रहे हैं, तो मैं एक ही वीडियो में आपको पूरी कंप्लीट करवा दूंगा ताकि हमारा टाइम बच सके। यानी ctet के जो विद्यार्थी तैयारी करें हैं तो उनके लिए महत्वपूर्ण होगी, हम जल्दी जल्दी कवर करेंगे। उसके बाद कक्षा सात, लेकिन आपको टेस्ट जो मिलेंगे ऑनलाइन NCERT के वो अलग अलग लेसन के ही मिलेंगे। ठीक है, लेसन के हिसाब से आपको फोल्डर मिल जाएंगे। कक्षा छः की, कक्षा छः का फोल्डर मिल जाएगा, वहाँ पे आपको भूगोल की अलग फोल्डर मिलेगा, उसके बाद Political का अलग मिलेगा और इतिहास का अलग फोल्डर। उस फोल्डर के अंदर आपको लेसन वाइज टेस्ट दिए हुए हैं, अच्छे तरीके से निकालिए। मैं कहता हूँ बेसिक से लेकर जीरो से लेकर अस्सी तक आपका जो है मैटर अच्छे तरीके से तैयार हो जाएगा। यानी आपसे कोई भी क्वेश्चन पूछ ले कि ये मुझे थोड़ा समझाना या मुझे बताना कि ये चीज़ कहाँ पे है और ये चीज़ क्या है, चित्र में अच्छे तरीके से गहन अध्ययन कीजिए। आपको मैं कहता हूँ बेसिक अच्छे तरीके से NCERT पढ़ोगे तो आपको ऐसा लगेगा कि मेरी बहुत ही अच्छी तैयारी है। कोई भी आपसे क्वेश्चन पूछेगा तो आप अच्छे तरीके से उसका जवाब दे पाओगे, अगर आपने NCERT मेरे साथ अच्छे तरीके से निकाल ली और अच्छे तरीके से टेस्ट सीरीज कर ली। तो जय हिंद, जय भारत दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ में।